हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको pencil pouch banana बताऊंगी। उसका बनाने का तरीका बहुत सिंपल है। अपने बच्चों के लिए आप घर पे ही pencil pouch बना सकते हो। तो इसमें मैंने देखो बीच में फॉर्म लगाई है और सिलाइयाँ कई लगा ली हैं इसमें बीच में। अब इसकी आपको लंबाई और चौड़ाई बताऊंगी। तो इसकी चौड़ाई है आठ इंची की और लंबाई है इसकी बारह इंची की। तो आपको इस तरीके से पीस रेडी कर लेना है। अब आपको देखो लंबाई की साइड से फोल्ड करना है इस तरीके से। तो ये देखो मैंने फोल्ड कर लिया है। ये देखो अब मैं आपको निशान बताऊंगी कैसे लगाने हैं। तो देखो हम आधा इंची पे निशान लगा रहे हैं। इस तरीके से आपको निशान लगाना है। तो ये देखो एक साइड मैंने लगा लिया है। अब दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से निशान लगाएंगे आधा इंची पे। तो देखो मैंने दोनों साइड से आधा आधा इंची का निशान लगा लिया है। अब सेम बॉक्स हमें आधा आधा इंची के दोनों साइड पे बनाने हैं। तो देखो मैंने चारों साइड निशान बना लगा लिए हैं। जैसे मैंने निशान लगाए हैं वैसे इनके निशानों की मैं कटिंग कर दूंगी। तो ये देखो कटिंग मैंने चारों बॉक्स कर लिए हैं। अब आपको क्या करना है इसमें, अब आपको चैन डालनी है। तो इसी के बराबर की मैं चैन लूँगी। तो देखो मैंने चैन इसके बराबर की ले ली है इस तरीके से। आपको इसके दो पीस कर लेने हैं चैन के और इस तरीके से रख के और सिलाई लगानी है सीधी। तो देखो इस तरीके से आप सिलाई लगा सकते हो। दोनों साइड पर हमें सिलाई लगानी है। तो सिलाई मैंने दोनों साइड लगा ली है। अब आपको क्या करना है, इसे इसके अंदर की साइड फोल्ड करके ऊपर की साइड से सिलाई लगा देनी है। तो ये देखो आपको ऊपर की साइड से इस तरीके से सिलाई लगानी है दोनों साइड पे। तो देखो सिलाई मैंने लगा ली है, आपको इस तरीके से लगा लेनी है सिलाई। देखो मैं आपको उल्टा करके भी दिखा रही हूँ pouch को। तो दोनों साइड पर फिनिशिंग के साथ मैंने सिलाई रेडी कर ली है इसकी। अब आपको इसमें लॉक डालना है। तो देखो लॉक मैंने डाल लिया है। अब इस pouch को हम उल्टा करेंगे। तो देखो उसका बनाने का तरीका कितना सिंपल था, आप बना के देखना, बहुत अच्छा है। इस pouch को मैं उल्टा कर रही हूँ अब। तो देखो ये मैंने pouch उल्टा कर लिया है। तो ये देखो आपको इस तरीके से एक तनी बना लेनी है इसमें। तो मैंने इसकी ये तनी बना ली है, आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हो। तो इसकी मैंने कोई लंबाई चौड़ाई नहीं बताऊंगी आपको, आप छोटी बड़ी अपने हिसाब से भी देख सकते हो। तो देखो ये मैंने बीच में चैन वाले हिस्से पे लगा दी है। अब आपको करना क्या है, इस तरीके से पहले सिलाई लगानी है दोनों साइड पे सेम तरीके से। तो देखो सिलाई मैंने लगा ली है। अब जो हमने बॉक्सों की कटिंग की थी अब उनको सिलाएंगे। तो देखो आपको इस तरीके से सिलाई लगानी है चारों बॉक्सों पे। तो देखो मैंने एक बॉक्स पे लगा ली है सिलाई। अब मैं आपको दूसरे बॉक्स पे भी बताऊंगी। तो ये देखो इस तरीके से आपको ये फिर से सिलना है, इसको यूँ करके कर देना है। यहाँ पे अगर आप इस तरीके से कर दोगे तो ये मोटा नहीं होगा कपड़ा।
तो ये देखो मैंने सिलाई लगा ली है इस तरीके से। अब ऊपर वाले बॉक्स हम सिलेंगे। तो ये देखो इस तरीके से चैन को इसको मिला के और आपको इस तरीके से सिल देना है ये। तो देखो हमारा pouch रेडी हो चुका है। अब इसे हम सीधा करेंगे। तो इसका देखो मैंने कितना सिंपल तरीके से आपको बनाना बताया है। आप बना के देखना और कमेंट में बताना आपको कैसा लगा। तो ये देखो pouch हमारा सीधा हो चुका है। तो कितना प्यारा pouch लग रहा है। आप इसमें अपने बच्चों की पेंसिल, रबड़ वगैरह रख सकते हो। आप इसे एक बार बना के ज़रूर देखें। तो ये देखो मेरे को तो बहुत अच्छा लगा। उसकी देखो चौड़ाई कितनी अच्छी है। तो देखो कितना प्यारा pouch लग रहा है। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.